नमस्कार, this question is from IIT Advance 2020 paper, paper 1। Question बहुत आसान है। oxalic एसिड की टाइट्रेशन करवा रहा है किसके साथ? NaOH के साथ। और NaOH कितना लग रहा है ये आपको बता ही रहा है, ठीक है। और आपसे बोल रहा है molarity बता दो NaOH की। तो ये तो बहुत आसान सवाल है, ये तो हम बच्चों को कितने प्यार से और कितनी बार बार बोलते हैं कि अगर इक्विवेलेंट पॉइंट आपको निकालना हो, आप कह सकते हो एट इक्विवेलेंट पॉइंट, जब रिएक्शन खत्म होती हुई टाइट्रेशन एंड होता होगा उस वक्त you can say equivalent of H2SO4 will become equals to equivalent of NaOH। और अगर इक्विवेलेंट इक्वल है तो मिली इक्विवेलेंट भी इक्वल ही होंगे, तो I can say milli equivalent of H2SO4 is equals to milli equivalent of NaOH। अच्छा जी, उसके बाद क्या, उसके बाद इक्विवेलेंट का फॉर्मूला क्या होगा अगर molarity के टर्म्स में निकाला जाए तो मैं कहूँ molarity of H2SO4 into volume of H2SO4 in ml, क्योंकि मिली इक्विवेलेंट निकाल रहा हूँ इसलिए वॉल्यूम ml में लेके चल रहा हूँ मैं, इनटू इसका एन फैक्टर। ये सब H2SO4 के बारे में, इसे 1 ले लेते हैं। तो M2 into V2 into N2, इसका एन फैक्टर, इसका एन फैक्टर 2 होता है, H2SO4 का एन फैक्टर आपका, सॉरी H2SO4 का एन फैक्टर 2 होता है क्योंकि वो दो H प्लस आयन दे सकता है, NaOH का एन फैक्टर 1 होता है क्योंकि वो एक OH माइनस आयन दे सकता है। अच्छा जी, इसकी molarity कितनी दी है? इसकी molarity आपको दी गई है कितनी, 0.1 मोलर। <coughs> इसका वॉल्यूम आपको दिया है 5 ml, ठीक है जी। इसका एन फैक्टर होता है 2, इसकी molarity मेरे को निकालनी है M2, इसका वॉल्यूम, आ, वॉल्यूम का थोड़ा सा पंगा है। देखो क्या है एक्चुअली, आ, कुछ लोग तो यही बोलते हैं जैसे कि आपने कुछ एक्सपेरिमेंट किया, कुछ आपने, आ, कुछ वैल्यूज़ निकाली, ठीक है, उन वैल्यूज़ के निकालने के बाद आप क्या करो, अगर आपको वॉल्यूम ऑफ NaOH निकालना है तो आप एवरेज निकाल देते हो। मतलब आप क्या कहते हो, 12.5 प्लस 10.5 प्लस 9 प्लस 9 प्लस 9 बाय 5, ऐसा करके एवरेज निकालते हो, तो एवरेज वैल्यू कितनी आ रही है, 10 ml। तो वॉल्यूम ऑफ NaOH अगर मैं यहाँ पे 10 रख दूं और इसे 1 रख दूं तो यहाँ से मेरे को लग रहा है 5 टू जा 10, 10 से 10 कट ही जाएगा, सीधा सीधा आपका M2 कितना आ जाएगा, M2 आ जाएगा आपका पॉइंट वन, पॉइंट वन जीरो कह लेते हैं, पॉइंट के बाद 2 डिजिट तक बताना था आंसर, तो इतनी molarity आपकी आ जाएगी। तो answer should be 0.10 molar. लेकिन वही जो मैं थोड़ा सा अभी कुछ कह रहा था, मैं ये कह रहा था कि कुछ लोग क्या कहते हैं, कुछ लोग एक्चुअली जब लैब में आप लोग एक्सपेरिमेंट करते हैं ना, टीचर कभी-कभी ऐसा ही बोलता है कि आप जब एक्सपेरिमेंट करो तो एक्सपेरिमेंट में बार-बार बार-बार रिपीट करो उस एक्सपेरिमेंट को, मतलब आप सेम एक्सपेरिमेंट को रिपीट करते हो और अलग-अलग वैल्यूज निकालते हो। तो या तो उन सब वैल्यूज का एवरेज निकाल लो, उसे कह लो वॉल्यूम ऑफ NaOH, या फिर कुछ टीचर तो ऐसा ही बोलते हैं जो कि NCERT की अगर आपने कभी लैब मैनुअल पढ़ा हो तो उसमें भी लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है कि आप ऐसा करो कि आप उसको तब तक रिपीट करो जब तक कि आपके कुछ सेम वैल्यूज ना आ जाए।
ठीक है, तो NaOH से आप उसे टाइट्रेट करते जाओ। अगर आपके पास बहुत सारी सेम वैल्यूज आ रही हैं, जो सेम वैल्यूज आ रही हैं उसी को आप अपनी, अ, वॉल्यूम ऑफ NaOH consider कर लो। मतलब कुछ लोग हो सकता है कि यहाँ से आपको बोले कि 999 बहुत बार 9 आ चुका है, इसलिए आप क्या कर लो, आप सीधा सीधा वॉल्यूम ऑफ NaOH को 9 ही मान लो। तो अगर ऐसा करके मैं कैलकुलेशन कर दूं और ये सारी कैलकुलेशन यहाँ पे 9 रख के कर दूं तो उस वक्त M2 जो है वो आपका 0.11 आ जाएगा। तो बस इतना फर्क आ जाएगा। अदरवाइज अगर आप देखोगे तो 9 रखने पे और 10 रखने पे कोई बहुत ज़्यादा फर्क नहीं आ रहा है वैसे अगर देखा जाए तो। तो वैसे मेरे हिसाब से तो ये ज़्यादा सही है, एवरेज निकालना चाहिए, एवरेज के हिसाब से ही है। ये बात जल्दी से हर कोई नहीं बताता है, तो जनरली तो एक्सपेरिमेंट करते हुए टीचर यही बोलता है कि आप डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज़ निकालो, उसका आप एवरेज वैल्यू निकाल लो, एवरेज वैल्यू को इसमें यूज़ कर लो। तो अगर एवरेज वैल्यू वाला यूज़ करोगे तो आंसर विल बी और क्या, molarity will be equals to 0.10 molar. चलो, thank you, please subscribe ChemShiksha.